आस कपने नमीन पंट चुरूद करना रहा होत चेमिकल पॉपरटीज ऑफ अलपोर्स अंद फिनॉल्स त्या मृइए फşर्स्ट पर आपट है एक लैबरुपर आपटक भल्राच आपटल ऑफ अलकोर आंद फिनॉल्स वाह त्या zap пок Davela पॉइंट आहे लिटमस टेस्ट तुम्हाला लिटमस पेपर मही देज़्य लिटमस पेपर दों कलर जासता एक अस तो प्लिटमस अन एक अस तो रेडमस वाटर सॉलिबल अल्कोल्स और फिनोल्स जे पानात वरिगवाता था चैन बित तेस्टेट विध लेटमस पेपर Aqueous solution of alcohol is neutral मंझेज तया litmus paper वर Aqueous solution of alcohol सा काही परिनाम होत नहीं Neither blue nor red litmus Change color मंझेज ज़र litmus paper Aqueous solution of alcohol मदे deep केला Blue असो कि वहाँ red असो तो तो स्वाता सा color चेंज कर नहीं Next काई दिलेला है पहा Aqueous solution of phenol Turn blue litmus red मंझे blue litmus conversion कशा मदे हुई red हाँ point important है Phenols have acidic character मंझे ज़र phenols मदे acidic character असला मुड़े आनि acids मदे blue litmus काही चेंज हो red Blue litmus papers हो असेल तो alcohol चाप्रेजन्स मदे blues रही Color change होना नहीं क्यों red litmus असेल तो alcohol चाप्रेजन्स मदे काही रही Reds पहन ज़र blue litmus paper आपन फेनोल मदे dip केला Aqueous solution तर blue litmus काही रेड अनि red litmus papers पे पर ज़र Aqueous solution आप फेनोल मदे dip केला तर तो red हो रही मंझे ज़र ही ज़र प्रपर्टिया है Blue litmus red करने त्यामोने फेनोल चाइडिक कारेक्टर कंफर्म होता है फेनोल्स हाव असेडिक कारेक्टर सेकेंड टेस्ट देली लिया है Reaction with basis या मदे पहा Acid strength of फेनोल बिंग वेरी लो खुपज कमी आहे खुपज वीकली असेडिक आहे फेनोल्स फेनोल्स cannot react with cannot react with फेनोल्स cannot react with sodium bicarbonate NaCO3 बट react with NaOH पन ते NaOS सोबत रियाक्त होता फेनोल्स ज़र ते वीकली असेडिक असेडिक आमोए NaCO3 सोबत रियाक्त हो नाहित cannot react पर ते NaOH सोबत रियाक्त होतील ओके next हीते रियाक्शन दे लेलिया है बहाँ AROH AROH मन्जेश कहा है थे फेनोल्स फेनोल्स प्लस NaCO3 sodium bicarbonate चो आक्वियूस सोलूशन दे लेला है ते sodium bicarbonate सोबत नो रियाक्शन रियाक्शन दाकवत नाहित फेनोल्स डिसोल इन डिसोल इन aqueous energy बाय फामीन वाटर सोलुबल वाटर सोलुबल मन्जे पानय मदे विर्गा थात वाटर सोलुबल सोडियम फेनोक्सएट पानय मदे विर्गा थातो और रिप्रेसिपित और रिजनरेटेट रिप्रेसिपित और रिजनरेटेट और असिदिफिकेशन विध S.C.L. अपनी उस केले तर S.C.L. सोबदे परतर रिजनरेट होती बंजेज ज़र रियक्शन फ़र्मेट मन्दे आपवाज ज़ालầ तर फेनोल reacts with NaOH NaOH सोबत react होता आने अपलेला काई में अर sodium phenoxide अता हा sodium phenoxide जो आ है तो SCL सोबत react थाल अतो परत काई में अपलेला phenol मंजेज phenol NaOH सोबत react होन काई में तो sodium phenoxide sodium phenoxide SCL सोबत acidification दे उन परत काई में रिजनेट का हो इल phenol यह reaction format मदे आता दे लिला है पहाँ phenol reacts with anyways to form sodium phenoxide हाँ काई है sodium phenoxide plus water आने हाँ जो sodium phenoxide आ है तो sodium phenoxide SCL सोबत react होन अपले लगाए में तो परत phenol मंजे phenol काई होता हो regenerate होता है do you know मदे काई दे लिला है पहाँ sodium bicarbonate मंजे NaCO3 sodium hydroxide NaOH and sodium metal sodium Na are increasingly strong bases मंजे तैंची basicity जया है ती NaCO3 weakly base असेल तैचबेक्षा NaOH जासता strong base असेल अनि सरवाट जासता sodium metals जाहे तो basic असेल weak and strong acids can be distinguished from each other qualitatively qualitative analysis means what is present by testing their reactivity towards basis of different strength मंजे इस आपन weak किमा strong acid है यांचा मने फरक करो शक्तो जर आपन तैंची testing तैंची reaction कशा सोबत के लिए basis सोबत के लिए of different strength मंजे dilute base strong base असा weak base strong base या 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 अब weak acid does not react with weak base हाँ point important है weak acid जाहे तो weak base सोबत react होना नही it requires stronger base मंजे weak acid साथी weak base हाँ hence phenols react with मनुन phenols कोनो सोबत react होता है NaOH but not with not with NaCO3 पहे ते NaCO3 हा weakly basic हाँ कोना बेक्षा NaOH बेक्षा मंजे phenols जो आहे जो weakly acid होता है तो weakly basic NaOH सोबत react होना नही पन strong NaOH basic जो आहे ते जो सोबत react होना a strong acid shows high reactivity towards weak as well as strong base मंजे जो strong acid हस तो HCl प्रमाने ते weak bases सोबत पन आनि strong bases सोबत पन react होता है for example HCl is a strong acid hence it reacts with both NaCO3 जो का है weak base and NaOH जो काया है strong base या दोगन सोबत पन react होना अता ती reaction ही ते देली लिया पहा HCl plus NaCO3 gives you H2O plus NaCl plus CO2 मंजे जो HCl आहे तो कोना सोबत रेयक्ट होना NaHCO3 NaHCO3 काया है अता है आता है आता है CO3 मोदन काय बाहर पढ़े CO2 आनि आता हाँ sodium जो आहे तो sodium मोदला तो कोना सोबत react होई CO2 मंजे जो आपले लागा है मेल NaCl plus CO2 plus H2 मंगी ते H2 दे लेला है NaCl दे लेला है CO2 जो आता है HCl react जाला कोना सोबत strong base सोबत NaOH प्रमानी मंगा अपले लागी ही reaction सोब पिया है हाँ जो H आहे तो कोना सोबत react होई OS सोबत हाँ Cl जो है तो कोना सोबत react होई sodium सोबत आने आपले लागा है मेल NaCl plus H2 next alcohols show no acidic character in aqueous solution thus alcohols do not react with alcohols react होथ नाए कोना सोबत इधर aqueous NHCO3 और aqueous NOH alcohol जाहे ते acidic character दाखवत नसले होई ते NHCO3 की होई NOS सोबत react होना नाए पन very weak acidic character of alcohol very weak हा ही ते acidic character कोन्त दिले लाए very weak weak सुद्धा नाए very weak is revealed in reaction with active metal कोन्त active metal कोन्त active metal सोबत sodium potassium when alcohols are treated with very strong base very strong base उबत कारण है very weak acidic very strong base like alkali metals sodium और potassium they react to give sodium और potassium alkoxide with liberation of का बाहर पडेल hydrogen gas hydrogen gas बाहर पडेल महीं ही ते एक reaction दाखवा ले लिया है ही ते पाहाँ 2ROH प्लस 2NA gives you 2RONA प्लस H2 हाँ है alcohol हाँ sodium metal गेत लेला है reactive metal हाँ है sodium alkoxide अनि हीते हाजो gas ताया रोईल हाँ है hydrogen gas हीते आथा दोन alcohol molecules गेत लेले दोन alcohol molecules दोन hydrogen एक मेगाण सोबत कमबाईन होल हीते काई मेल हीते दोन alkoxide ग्रूप आहे हीते दोन alkoxide ग्रूप हाँ O- आहे हाँ sodium आहे तो कोना सोबत कमबाईन होल O सोबत मन्जेज अपनला काई मेल 2RO- Na plus sodium alkoxide liberation liberation मन्जे मुकता होने liberation of hydrogen gas is used to detect detect मन्जे the presence of alkoxide group in molecule मन्जे alkoxide group मन्जे आहे कि नाही हे find out कराई तो molecules आहे क्या तो substance आहे तो sodium मेटर सोबत रियाक्ट कराई सोडियम मेटर सोबत reaction के लिया इंतर hydrogen gas liberate होत तो तर त्या molecule